महिला ने महिला के ऊपर फेंका जहरीला पदार्थ, पीड़ित महिला अस्पताल में भर्ती, पति पत्नी पर केस दर्ज। shivpuri जिले के रनौत थाना क्षेत्र के डग पीपरी गांव में पैसों के लेन देन को लेकर एक महिला से पति पत्नी ने मारपीट कर दी। वहीं पीड़ित महिला का आरोप है कि आरोपी की पत्नी ने उसके ऊपर जहरीला पदार्थ फेंक दिया, जिससे उसके पूरे शरीर में जलन फैल गई है। महिला को इलाज के लिए जिला अस्पताल shivpuri में भर्ती कराया गया है। वहीं पुलिस ने पीड़ित महिला की रिपोर्ट पर से पति पत्नी के खिलाफ केस दर्ज कर विवेचना शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार सुमन धाकड़ निवासी डग पीपरी थाना रनौत ने बताया कि बुधवार को बैनी शर्मा की दुकान पर उसका पुत्र 500 का नोट लेकर माजा लेने गया था। बैनी शर्मा ने माजा देने के बाद बाकी पैसे वापस नहीं किए, उल्टा पैसे वापस मांगने पर पुत्र के साथ मारपीट कर दी। जब उसने दुकानदार बैनी शर्मा से इस संबंध में पूछा तो बैनी शर्मा और उसकी पत्नी ने उसके साथ मारपीट कर दी। वहीं बैनी शर्मा की पत्नी ने उसके ऊपर जहरीला पदार्थ फेंक दिया, जिससे उसकी तबीयत बिगड़ गई। उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल shivpuri में भर्ती कराया गया है। घटना की रिपोर्ट रनौत थाने में दर्ज कराई गई है, जिस पर पुलिस ने पति पत्नी के खिलाफ केस दर्ज कर विवेचना शुरू कर दी है।
क्या नाम है आपका?
सुमन।
पूरा नाम?
सुमन धाकड़।
कहाँ की रहने वाली हूँ?
डगपीपरी,
कहाँ पड़ता है थाना?
रन्नौत के पास, रन्नौत थाना लगता।
रनौत। क्या घटना हो गई है?
कौन हम खेती।
क्या क्या हो गया तुम्हारे साथ?
हमरे साथ झगड़ा हुआ बामन ने, बैनी बामन ने, बैनी बैनी महाराज मतलब पंडित शर्मा।
कौन ने करा? बेनी बाबा ने? पंडितन ने?
हाँ, के लड़का का तो मेरे छोटो वाला माजा ले ली तो 500 का नोट लेगा तो गुस्सा ताश खेल रहा हो तो मतलब पास में भांसो उठाकर मोड़ा लाओ दुकान महाराज वो दे दो।
किस बात को लेकर?
तो वहाँ ने मना करी कि एक काम कर जी ले जाओ पैसे नहीं है। मोड़ा जगह पैसे क्यों नहीं दोगे? तो मोड़ा चेट का मोड़े गले पे निशान भी है। फिर मोड़ा रोत रोत घर पे आ गया। घर पे से मैं गई, मेरे साथ मारपीट की और उसकी औरत दवा लाई कुछ जहरीली तो डाल रही तो आंगन के मारे रह नहीं जा रहा और थाने पर रपट लिखवाई कल 1 बजे, तब से कोई इनकारी नहीं हुई।
उनकी पत्नी का नाम क्या है?
पत्नी का नाम तो पता नहीं है लेकिन उसका नाम पता है।
बेनी
हाँ, बहनी शर्मा।
शर्मा। क्या करता है?
और उनके पूरे घर कुछ नहीं करता, कलारी रखे।
कलारी रखे।
हाँ, कलारी खेती भी करता है थोड़ी बहुत, तो कलारी चलाता है।
तो वो लड़का क्या लेने गया था?
लड़का माजा लेने गया था, माजा भी रखता है, वो सब रखता है, परचूनी दुकान भी रखता है।
ठीक है, पुलिस में रिपोर्ट कर दी?
रिपोर्ट कर दी, कल से कोई नहीं गया हमारे घर पर।